हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ आप सभी का। गाइस चलिए देखते हैं क्या मैसेज देना चाहते हैं आपके पर्सन आपको, क्या कहना चाहते हैं आपसे, उनके एनर्जी, उनके फीलिंग्स क्या है आपके लिए, उनका मैसेजेस क्या है। ओके, दो कार्ड हमें मिल चुके हैं। ओके, इनका सबसे पहले मैसेज ये है, I choose you because I believe in true true love, together we are going to prove this to the world. तो इनकी तरफ से आपको आज प्रपोज मिल सकता है, प्रपोजल मिल सकता है। हो सकता है कि ये पर्सन आकर आपको प्रपोज करे। आप दोनों के बीच अगर इक्वल गिव एंड टेक नहीं था, ये पर्सन एफर्ट्स नहीं डालते थे इस रिश्ते पर, तो ये पर्सन खुद से आकर आपको अप्रोच कर सकते हैं, आपसे ऐसे बातें कर सकते हैं कि गाइस हो सकता है कि इस पर्सन के पास ऑफर ऑप्शन रहा है, ठीक है, ऑप्शन रहा है, तो ये पर्सन आपको कहना चाह रहे हैं कि मैं उस ऑप्शन में तुम्हें चुनता हूँ या तुम्हें चुनना चाहता हूँ। अपने फीलिंग्स आज के दिन आपको शेयर कर सकते हैं, आपको एक्सप्रेस कर सकते हैं, आपको प्रपोज कर सकते हैं ये पर्सन। और ये पर्सन आपसे यही कहना चाहते हैं कि मैं तुम्हें चुनना चाहता हूँ, क्यों? क्योंकि मुझे ट्रू लव पर भरोसा है, ठीक है। ये पर्सन आपको अपना ट्रू लव मानते हैं। और अगर आप दोनों के बीच कुछ भी डिफरेंस है, कास्ट, रिलीजन, अगर आप दोनों के बीच अलग-अलग है, तो ये पर्सन आपको बताना चाहते हैं, आपसे कहना चाहते हैं कि इनको ट्रू लव पर भरोसा है और ट्रू लव क्या होता है ये दुनिया को दिखाना चाहते हैं, ठीक है, आपके साथ। वाह, you and me C C E cutest couple ever. आप और ये काफ़ी ज़्यादा क्यूट कपल हो। You bring happiness to my life. आप इनके लाइफ में हैप्पीनेस लाते हो, खुशियाँ लाते हो, आप इनके सोर्स ऑफ हैप्पीनेस हो। You are the most beautiful thing that happen in my life. I could not imagine a life without you by my side. वाह, कितना ब्यूटीफुल मैसेज है इनके साइड से। सो, जो भी इनके लाइफ में हुआ है ना, जो भी इनके लाइफ में घटित हुई है, आप इनके लाइफ के बहुत ही ज़्यादा, क्या कहना चाहिए, एक बार और मैसेज पढ़ना चाहूँगी। You are the most beautiful thing that happen in my life. जो भी इनके लाइफ में हुई है, ठीक है, आप इनके लाइफ में के ब्यूटीफुल चीज़ हो, आप इनके लाइफ की ब्यूटीफुल हिस्सा हो, खूबसूरत थिंग हो, ठीक है। और ये पर्सन आपके बिना अपना लाइफ सर्वाइव नहीं कर सकते, इमेजिन ही नहीं कर सकते, ठीक है। इतना ज़्यादा ये पर्सन आपसे लव करते हैं, इन्होंने रियलाइज़ कर लिया है। लव you for ever कह रहे हैं कि ये पर्सन हमेशा आपसे लव करेंगे, हमेशा हमेशा। आप इनके ट्रू लव हो। In a sea of people my eyes always search you.
ये पर्सन लोगों के भीड़ में हमेशा आपको सर्च करते हैं। हो सकता है कि आप दोनों का ब्रेकअप हो चुका है, तो ये पर्सन आपको बताना चाह रहे हैं कि अब या बताएंगे आज के दिन आपको कि ये पर ये पर्सन हमेशा आपको सर्च किया करते थे, ठीक है, कि कहीं आप इस पर्सन को दिख जाओ, या तो ये पर्सन आज ऐसा करेंगे, भले बातचीत नहीं कर पाते तो ठीक है, अगर बातचीत नहीं हो पाती आप दोनों के बीच किसी सिचुएशन की वजह से, किसी रीज़न की वजह से, तो ये पर्सन आपको बताना चाहते हैं कि मैं हमेशा तुम्हें देखता हूँ, तुम्हें खोजता हूँ लोगों के भीड़ में, मेरी आंखें हमेशा तुम्हें सर्च करती है, तुम्हें ढूंढती है। ये इनकी एनर्जी है। I want to say grow old along with me, the best is yet to be. ये हमेशा हमेशा आपके साथ रहना चाहते हैं, ठीक है, हमेशा लॉन्ग टर्म चाहते हैं, फ्यूचर देखते हैं ये पर्सन आपके साथ। You are unique, you are caring and you are the best. आप यूनिक हो, आप सबसे अलग हो, आप काफ़ी ज़्यादा केयरिंग हो, लविंग हो, आप सबसे बेस्ट हो। And I am the luckiest to have you in my life. खुद को काफ़ी ज़्यादा लकी मानते हैं कि आप इस पर्सन के लाइफ में आए। You make me happy, no one else can. आपके जितना आप ही इनको हैप्पी कर सकते हो, ठीक है। I don't know how to thank you but I am lucky to have in my life. काफ़ी ज़्यादा खुद को लकी मानते हैं कि आप इनके लाइफ में आए। गाइस, मुझे लग रहा है कि ये पर्सन आज के दिन अपने फीलिंग्स आपको ज़रूर बताएंगे, ज़रूर आपसे शेयर करेंगे। TAROT से देखते हैं क्या है इस पर्सन की एनर्जी, इनका अगला कदम क्या होगा, क्या ये पर्सन रियल में कोई एक्शन लेंगे, इनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा, इस पर्सन की एनर्जी क्या होगी, क्या आज आप दोनों की यूनियन होगी, ये पर्सन आपको प्रपोज करेंगे। वाओ, इम्प्रेस डेफिनेटली। मुझे ऐसा लग रहा है कि गाइस कुछ लोग लिए कहना चाहूँगी कि भले आपको आपके पर्सन की तरफ से प्रपोज नहीं मिलता है या तो आप दोनों के बीच बातचीत नहीं होती है, तो उदास मत होइए, क्योंकि आप इस पर्सन के लिए रियल में सबसे यूनिक हो, सबसे अलग हो, एक एम्प्रेस की तरह आपको देखते हैं, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा लविंग, केयरिंग, काफ़ी ज़्यादा मैच्योर मानते हैं आपको। ये पर्सन खुद को, ये पर्सन खुद से भी कहीं ज़्यादा आपको मैच्योर मानते हैं, आपको काफ़ी ज़्यादा आपका रिस्पेक्ट करते हैं ये पर्सन। भले इस पर्सन ने आपको बताया है नहीं बताया है, इनकी दिली ख्वाहिश है कि आप दोनों के बीच सब कुछ सॉर्ट आउट हो जाए, आप दोनों के बीच सब कुछ बैलेंस हो जाए। ये पर्सन बैलेंस में करे अपने लाइफ को, आपको अपनी लाइफ और आपके बीच सब कुछ बैलेंस में करे, क्योंकि आप ही इनकी दुनिया हो। और एक नई शुरुआत ये चाहते हैं, अपनी फीलिंग्स को शेयर करना चाहते हैं।
आपको ऐसा लगता है कि ये पर्सन आपसे कुछ बातें छिपाते हैं, आपको ये पर्सन लगते हैं कि ये काफ़ी ज़्यादा मिस्टीरियस हैं, अपनी फीलिंग्स शो नहीं करते। तो गाइस बहुत सारे लोगों के लिए ये पर्सन आपको शो कर सकते हैं, ठीक है। आपको प्रपो-, आपको प्रपोजल मिल सकता है इनके साइड से, क्योंकि ये पर्सन सोच रहे हैं। और कुछ लोगों के लिए मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि अगर आप दोनों के बीच थर्ड पार्टी सिचुएशन है, ठीक है, थर्ड पार्टी कोई भी हो सकता है, इनका कैरियर, कास्ट, रिलेशन, ये इनका फैमिली या फ्रेंड्स जो इनको भड़का रहा है। सो गाइस उस वजह से ये पर्सन आपको आपके साथ एक नई शुरुआत करना तो चाहते हैं, अपनी फील अपने फीलिंग्स आपको शो करना तो चाहते हैं, ठीक है। इनकी एनर्जी ऐसा है कि ये पर्सन झट से आपके पास आ जाए, आपको मिले, आपको हग करे, आपको सिक्योरिटी दे, आपको स्टेबिलिटी दे, ठीक है। इनकी एनर्जी ऐसा है जिन लोगों के बीच थर्ड पार्टी सिचुएशन है, बट ये पर्सन थर्ड पार्टी को नहीं छोड़ सकते, क्योंकि वहाँ पर इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और इनको ताने काफ़ी ज़्यादा सुनने को मिलता है किसी से, इनके फैमिली से, थर्ड पार्टी से, ये मुझे दिखाई दे रहा है। या इनके पास अच्छी कैरियर नहीं है, तो ये पर्सन सबसे पहले वो अचीव करके आपको प्रपोज करना चाहते हैं। गाइस मुझे रियल में बहुत सारे लोगों का यहाँ पर यूनियन दिखाई दे रहा है। आप दोनों, मुझे ये पर्सन आपको कुछ ऑफ़र करते हुए दिखाई दे रहे हैं, प्रपोज करते हुए दिखाई दे रहे हैं, या तो आप इस पर्सन को प्रपोज करोगे, ठीक है। आपको सिक्योरिटी दे सकते हैं, स्टेबिलिटी दे सकते हैं आज के दिन। और अगर आपको नहीं भी मिलता तो कोई बात नहीं, आपको उदास नहीं होने हैं, आपको परेशान नहीं होने हैं, क्योंकि कुछ रीज़न की वजह से ये सब हो रहा है, ठीक है, और आपकी भलाई के लिए हो रहा है। नाइट ऑफ पेंटिकल्स यहाँ पर आया है, पेज ऑफ कप्स। देखिए अगर आपको आज के दिन प्रपोज़ल नहीं मिलता तो कोई बात नहीं, उदास मत होइए, क्योंकि आगे जाकर ये पर्सन आपको दे सकते हैं, आपको कुछ बड़ा ऑफ़र कर सकते हैं, क्योंकि मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। भले ही डिले होगी बट ये पर्सन आपको जब देंगे ना तो सिक्योरिटी स्टेबिलिटी देंगे। और बहुत सारे लोगों के बीच आज ही यूनियन होगी, ये पर्सन आज ही आपको प्रपोज करेंगे, आपको कुछ ऑफ़र करेंगे और कुछ लोग लिए आपको मैसेज करेंगे, आपको कॉल करेंगे, आप दोनों के बीच बातचीत होगी। बट हो सकता है कि कुछ बड़ा ऑफ़र ना मिले, कुछ लोगों के लिए मुझे ये नज़र आ रहा है। और बहुत सारे लोगों के लिए ये पर्सन आपको कमिटमेंट दे सकते हैं, ठीक है, जो आप चाह रहे थे बहुत दिनों से और ये पर्सन आपको नहीं दे पा रहे थे, स्टक है, स्टक सिचुएशन था आप दोनों के बीच। फाइनली ये पर्सन इस एनर्जी को छोड़कर, इस, इस एनर्जी से बाहर निकलकर आपको कमिटमेंट देंगे, इक्वल गिव एंड टेक करेंगे, ये मुझे दिखाई दे रहा है। सो, ये है आपकी reading. Like, subscribe and share ज़रूर कीजिएगा। मैं मिलूँगी आपसे नेक्स्ट रीडिंग पर। Bye, love you all.